हेलो फ्रेंड्स कैसे आप लोग आसा करते अच्छ होंगे आज आप लोग के भी चुपस्थी था एक नए वीडियो के साथ बिहार करमचारी चेह नयोग पटना इसका नया नोटीस आ गया है पहुत दिनों से सभी छात्रों में यह हल चल तेज हो गई थी कि तिर्थी असनातक अस्तरिय संजुक्त प्राडंभीक परिक्शा जो बैकेंशी चल रहा है तो उसका पीटी का एक्जाम प्रेलेम्स का एक्जाम होगा की नहीं होगा इस पर संसय बना हुआ था तो अन्थता आज बिहार करमचारी चेह नायोग ने इस संसय को छात्रों के संसय को दूर कर दिया है और नोटीस जारी कर दिया तो चलिए देखते हैं नोटीस है 14.1.2022 पतना आज के डेट में नोटीस है आयोग के अवस्यक सुचना ग्यापां कितना दिनायंक 9.9.2022 दराभी ग्यापन 1.22 तिरतिया असनातक अस्तरिया संजुक्त प्रारंभिक पत्योगता की गई थी इससे पहले जो डेट आया था वह 26 नॉंबर और 27 नॉंबर का रेट था आगे है और परिहार कारणों से प्रारंभिक परिक्षा की तिथी में संसोधन किया गया है उक्त परिक्षा अव दिनायंक 23 दिसंबर एबम 24 बारे 2022 24 दिसंबर को संभावित है मतलब 23 दिस दिया जाता है कि अध्यतन सूचना है तू आयोग के बाप साइट httpbsac.cov.in का सतत अवलोकन करते रहे सची बिहार कर्वचारी चेहन आयोग पटना तो जिसका डर था वही हुआ फाइनली डेट आगे बढ़ गया एक्जाम का डेट 26 नॉवंबर और 27 नॉवंबर का डेट कैंसिल हो गया है 23 दिसंबर और 24 दिसंबर मतलब एक मन्त का टाइम आप लोग को और मिल गया है तो जो भी छात्र जो 90 परसेंट कर चुके हैं वो 100 परसेंट कर ले अपनी तैयारी क्योंकि ये वो एक्जाम है बहुत भाड़ी तो आप लोग इस वीडियो को देखिया वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब और सपोर्ट करें थैंक यू मिलते हैं अगले वीडियो में